तो प्यारे विद्यारतियो, सेवंथ क्लास दी मैथ दी बुक दा चेप्टर नमबर 6, ट्राइंगल्स उस दी एक्सरसाइज 6.2 शुरू करन जा रहे हैं ते इस वीडियो इच असी पहले तिन स्वाल, पॉस्चन नमबर 1, 2, 3 इस वीडियो इच करांगे सो तुसी बड़े ते आंदे नाल सुनो जो गलना अंदसियां जानगी हैं ते नाल नोट को करते पैनल ले लो ते वीडियो नो पॉस करके सारे अंसर्स तुसी नोट डम करी जाने ने बट मेक शूर इस वीडियो यकीनी बनाओ कि तुसी सारे स्वाल नो बाद विच्चों बिना देखे अपने आप करना है लेट मी रिपीट माइसल्फ मैं अपने नो दोहरादमा कि गनित मैथ सिर्फ करके अंदा है पढ़के सुनके कदी भी नहीं होंदा math can only be learnt by doing, it can never be learnt by watching और by listening ठीके, सो इस गल नो बच्चे वड़ा त्यान रखना है कि सारे स्वाल बेश्चों तुसी देख लो, सुन लो, note कर लो पर बाद चो सारे स्वाल नो तुसी अपने आप करना है स्वाव शुरू करिए पहला बड़ा बेसिक स्वाल है बच्यों जो सी नोट्स पड़े ने वह दा प्रेक्टिकल रूप आगे ने स्वाल स्टेट इफार ट्राइंगल इस पॉसिबल विद्धी फॉलूविंग एंगल्स बच्यों इनने पन स्वाल देते ने, A, B, C, D, E पहले किसी भी अगर तरको तिन कोन आदा सेट आगाया, देज सेट ऑफ थ्री एंगल्स एए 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 ते केंदे दसों की यह जड़े तिन एंगल्स ने किसी ट्राइंगल विच संभव है ने, पॉसिबल है ने, पि कोई ट्राइंगल होगे तो बच्यों तिन एंगल हो ने उन तो ही सोचो बच्यों है स्वाल के विए करना है, सो एदे विच पच्यों में तो अंदास दमाएंग एक सिंपल जो सिधान्त जो प्रिंसीपल असी पड़ेया है नोट से विच उनके निया एंगल्सम थियोरी, एंगल्सम थियोरी की गिंदी है कि दुनिया दा कोई भी इसके लीन होवे, आइसो सील्स होवे, एक्विलेटरल होवे, अप्ट्यूस होवे, एक्यूट होवे, राइट एंगल होवे, एनी ट्रेंगल यूटेक, छोटा था बड़े था बड़े वड़ा, वस ट्रेंगल विच तिन कोना दा जोड कदी वी 180 डिग्री तो ना काट आं आहनु जोड लाए इनुए जोड लाए नुए इनुए जोड लाए एनुए जोड लाए जूड आंगे असी देखांगे जिथा जूआви एक्श वंडं न होगई च्काओंगे ट्रेंगल इसाइट आहा न जोड़ें ते जिथाए 180 डिग्री तो काटन दा या जड़ान डा जरूर ठीक है in any triangle the sum of the three interior angles is always हमेशा 120 degree हो जोड यह जिल्ले तेरा आगया 170 degree जो 120 degree नहीं हैगा as the sum of the three angles is not 180 degree क्योंकि यह नदा जोड 120 degree नहीं हैगा no triangle is possible with these angles एना कुना दिनाल कोई त्रीपुज संभव नहीं है करके देखिए 70 जमापया 120 जमापया 170 जमापया लोग जी तो as the sum of the three angles is 180 degree a triangle is possible with these angles एना कुना दिनाल त्रीपुज संभव है अगे चलिए फिर आगया बच्चे हो फिर जोड यह ते फिर आगया 110 degree लोग जी उन्ते 170 तो ज़्यादा हो गया so as the sum of the three angles is not 180 degree नहीं हैगा 120 degree no triangle is possible with these angles इना कुना दिनाल दुनिया दा कोई भी त्रीपुज नहीं बन सकता ठीके फिर अगये देखिए the sum of the three angles is not 180 degree no triangle is possible with these angles बच्चे वो देखो है बड़ा वधिया सी स्वाल एदेनाल जड़ी यसी angle sum property पड़ी यह वोधी किसमदी साथी confirmation होगी उसी check भी कर लिया इत्दां पी कित्दां ए जड़ी चीजे information देनाल सी डिसाइड कर सकते हैं कि triangle is possible और not ठीक है अग्डे चलिए अगले स्वाल ने थोड़ा एदा लेवल हो उपर हो गया बड़े वधिया स्वाल त्यार किते हैं ने ट्वड़ी कितावच find the value of x है देखो x देते हैं इन दी following figures हेट लिखे चितरां दे विच जो x दा मुल है x दी जो value है माँ पे उपता करो उन बच्चे देखो तिन कौन बढ़ा है ने इन इंटिरियोरल स्वाल किनल से Anyone बच्तर में स्वाल करना करने पर क्योंगि ट्री इंटिरियोर और ट्री इंटेर इंटिरियोर इंटियोरि अने ट्रियोर। एस अड़ा असूल ए स्वाल करना दा, we know that the sum of the three interior angles of a triangle is 180 degree, बच्चो एह लाइन नू तुसी रटा लालो, बड़ा सोख है, टोड़ी अगरे जी दी प्रेक्टिस भी होगी, तेनाल टुनू है मुँछ अड़ गई गई, अपक्ती याद हो जागी, सारी उमर ली, और गलना अग्गे भी वरतियां जानेगी हैं, अठ्वी ग्लास विच, नॉमी ग्लास विच, दस्मी ग्लास, हर जवा कम बानेगी हैं, फुन तिन एंगल केड़े ने, एक्स त्रविंजा त्या साथ, देरफोर, क्योंकि यह इस तरह है गया है, इस करके देरफोर 53 प्लस 60 प्लस X is equal to 180 degree, अज़ बच्चे दस्तों हैं की बन गया, यह जो सी चैप्टर फोर्च पर चुकिया हैं, सिंपल एक्वेशन्स, सरल समी करन, वो बन गया दिखो, उन्हें X नू इते रखना है यह विरियेवल है, ते ऐ 53 और 60 नू चाक के सिज़ बसे लएगे, सो साथ नू लएगे गए, पॉजिटिव एगए, मैनस 60 हो गया, 53 भी लएगे, मैनस 53 हो गया, सो एक्सो साथ चो एक्सो साथ चो एक्सो साथ गया, किन्ना हो गया, एक्सो भी हो गया, एक्सो भी चो एक्सो तरविंजा गया, ते किन्ना हो गया, 67 हो गया, सो जिले एक्सो साथ भी गटाम हो गये, फिर 53 गटाम हो गये, सड़ को वैली आगी, X is equal to 67 डिग्री, और जे तुई चेक करना है, कि जो एक्स दी वैल्यू आएगी, उन्हों इत्हे पाके, एत्तिन्ना में जोडो, ते तिन्ना दा जोड एक्सो असी आना चाहीदा है, ठीके बच्चे, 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 चलिए, ओके, फाइंड दी वैल्यू फेक्सो यू सेम, जरूर, चुरू करना तो पहले, therefore, इस करके, एक्स आगए, एक्स आगए, एक्स आगए लाज़ा है, ठीके, तो नबबबबे जोड़ जमा एक्स दी डिगरी, उसी तरह, और एक्स से लफ्ट साट ते रख लया, रिटेन कर लया, 90 right side ते लए गए, minus 90 हो गया 40 right side ते लए गए, minus 42 हो गया 180 जो 90 गए, 90 ते 90 जो 42 हो गए, 48 तो इतना आगया 48 degree, x is equal to 48 जे मैं इतना 48 पामाऊंड ते 48 जबाँ 42 किना हो आज़ेगा बच्यो 90, ते 90 जबाँ 90, 180 तो मेरा answer x is equal to 48, विल्कुल सही है अगे चलिए, okay, same heading part 3 question number 2, उन्हें इतने बच्यों x देता है उन्हें इतने भी x देता है, दो x आगया हो, एक 70 degree आगया पर असी बिल्कुल नहीं गपराना, तिन कोण ने, वो ही से दानते we know that the sum of the three interior angles of our triangle is 180 degree, therefore करता x जमा x 70, so x जमा x जमा 70 is equal to 180 बहुत सिंपल, so x जमा x किन्ना हो गया, 2x हो गया is equal to 180, ते 70 इदर लागे right hand side ते so plus 70 थिया के minus 70 हो गया, so minus 70 हो गया so 180 चो 70 किन्ना हो गया, 110 हो गया और बच्यों 2x ना multiply हो रहे है, ते जले जड़ी चीज multiply हो रही होए, उन्हों जिले दूजी साइट ते ले जाओ, ते जो division बन जान दी है, so 2 multiply हटके, ऐ बन गया 110 बटा 2 so x is equal to 110 बटा 2, दो पंजे 10, ग्यारा चो दस गया 1, 0 थल्ले उतार है, फिर 2 पंजे 10, so x is equal to 55 डिगरी, जिले 110 नूँ, दो ना पाकरांगे, सड़को आजगा 55 डिगरी, और मैं बच्चों इत्थे पामागा, इत्थे 55 लिख देता है, x क्योंगी 55 आया है, इत्थे भी 55 लिख देता, so 55, जो मैं 55 किन्ना होंदा है, 110, 110, जो मेरा जवाब ठीक है, अगे चलिए जी, ओके, पार्ट फोर आ गया, उन्हें देखो बच्चे थोड़ा इनाने होर अगे लेवल बदाता, इत्थे x करता, इत्थे 3 x करता, इत्थे 2 x करता, सनुब 1 भी degree ने देती किते थी, हना कुछ भी ने देता, पर असी बिलकुल नहीं कवरा ना, असी क्यों नWorld कवरा ना, किसी भी तिरी पुझ दे तिन नों कोण अला जोड 180 डिगरी हुंदा है तिन कोण केड़े ने x, 3x, 2x तो इसे लिख देता है x, 3x, 2x is equal to 180 डिगरी किना सौक है तो 1x, 4, 2, 6 6x is equal to 180 डिगरी उन 6x ना गुणा हो रहे है जिए 6 नों राइट अटऊ ते लाके जाओ जाओ कि दिवीजन हो जाएगी अग दिवीजन हो गी 6 so x is equal to 180 डिगरी by 6 so 6, 6, 2, 8, 6, 0, 0 so x is equal to 30 डिगरी आगे लोग जी 3 डिगरी आ गया भोन असी चेक भी कर लेने या x is equal to x is equal to, here 3 डिगरी हो गया यह 30 गुणा ती, 3 यह 90, so 90 जमा ती किन्ना हो गया? 120 हो गया, 120 हो गया हो गया है, ती गुणा दो, 60, so 120 हो गया 60, किन्ना हो गया? 180, so मेरा जवाब ठीक है, इस तरह बच्चेव, असी क्रॉस चेक भी कर सक दें हां, ठीक है? अगे चलिये, question number 2, part 5th, कोन लो जी दो कोई, होना इस तरह आ गया, x, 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 same उसी तरह, we know that the sum of the 3 interior angles of a triangle is 180 degree, so x जमा, x जमा, x is 180 degree, एक, दो, तिन, 3x हो गया, 180 degree, तिन, थले आ गया, 182, 3, 6, 18, 6, 0, so बच्चेओ, देखो, एह आगया, 60, every 60, every 60, every 60, इदरो बच्चेओ, तहनों की पता लगदा है, वैसे हो, जे चांदे ना बच्चेओ, ते अगे 21 स्वाल होर जोड़या जा सगदा है, की state, what kind of triangle is this, की दस्व एक, इस किसंदा ट्रेंगल है, ते बच्चेओ, जे आसी, नोट्स पड़े ने, नोट्स त्याना सुने ने, नोट्स वड़ा वीडियो देख्या है, ते सानुपता लगदा लगदा है, क्योंकि तिन्नों कॉन बराबर ने, तिन्नों कॉन बराबर किस त्री पुझ विच उ एक सो भी, एक सो भी, जमा सट, एक सो अशी जो जवाब भी ठीक है, ते जद्नों साइडां मिभी बराबर होन गियां, ते उस ट्रेंगल न क्या जन्दा है? एक कोई लेटरल ट्रेंगल, उन्हें एक क्वी आंगूलर ट्रेंगल भी कह सबनें, एक्वी लेटरल दा मतलब इक्वी लेटर ट्रेंगल है वो इक्वी लेटर टे हुंदा ही है ना इक्वी एंगुलर भी हुंदा है वो दे तिन्नों कोंड जड़े ने 60-60 डिग्री दे बराबर हुंदेने ठीके स्पेशल केस है अग्गे चलिए पॉस्टर नमबर टू पार्ट सिक्स लोगी उन हो रगे थोड़ा इननने डिफिकल्टी लेवल बदा दिता है मलकी वदी है इतना पड़ा दर पड़ा टोड़ी यले प्रैक्टिस होई जाएगी ते फिक तो अनुस वाल दिको उनने एक्स मैनस फाइफ कर दिता ते एक्स जम गी तरह पता है वो सिदान्त केड़ा है वी नोगाट दी सम आफ दी थ्री इंटीर एंगल्स ऑफर ट्रैंगल इस बनेटी डिगरी ए मंतरते में नू पक्का याद करना ही करना है सो तिन कौन केड़े ने एक्स मैनस फाइफ क्योंकि बच्चे ओना है दो दो टर्मा आगी है माइनस प्लस आगया तो यसी ब्रैकेट पाद रहना है बस यहने पाई तो नों ब्रैकेट पादी ने फड़ा सेफ रहोगे कंफ्यूजन नहीं होएगा सो देर्फोर एक्स मैनस फाइफ जमा एक्स जमा फाइफ जमा साथ डिगरी इस इपल टू एसी डिगरी बस वही कर ले यह जमा एक्स जमा फाइफ जमा होगे साथ इसएक्स एक्स इटीटी डिगरी थी अंगत पता है बच्यों जदो किसी भी नंबर दे विच वह दा एडिटीटीव इननवर्स जोड़े जावे ति नटीज़ा होंदा है जीरो सो यहां सी किने एक दूजाना कट जानगे चूँकि इत्थे भी 5 ये इत्थे भी 5 ये इत्थे गए positive इत्थे गए negative सो एक कट गया एक कट गया एक कट गया अर्थाथ एक उड़ गया ये ना दा कोई मूल नहीं हैगा मालो बचियो मेरे को 3 के लिए सिगे थिमें 3 के लिए खाले और उननों किनए के लिए गए 0 ये मैं पांच सिगे ये मैं माइनस पांच हो गए जो जीरो एद ऊड़ी गया सो सटकों की बचिया एकस एकस के साठ ए तिन चीजां बच हैं सो एकस जमाह एकस जमाह साठ बराबर 180 मैं आगे जमाँ x, 2x बन गया, जमाँ 60 is equal to 180 तो 90 में इधर लाए गया, राइट अड़ साथ ते क्योंकि x जाने variable एगने x या y उन्हों एकको पास से रखना है, और 2x is equal to 180-60, 180-60 किन्ना होंदा है बचे हो, 180-60 होंदा है, तो सो दो एकम दो दो शीक बारां दो जो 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 एक्स इस इविल टू आ गया सथ डिग्री पुन बच्चों जे मैं चेक करां कि ठीक है नहीं तो बड़ी अरावना चेक हो जागा एगा सथ माइनस पांच किना होंदा है बच्चों 55 डिग्री इते पिच्विंजा हो गया सथ जमाँ पांच किना होंदा है 25 डिग्री सो इते 65 आ गया सो 65 जमाँ 55 किना हो गया 120 डिग्री ते 120 जमाँ 60 किना हो गया 180 सो मेरा जवाब ठीक है बड़ा इंपॉड़न स्वाले इंत्यान विचान दी पूरी-पूरी संभावना है क्योंकि सिद्धे पद्रे स्वाल नहीं इद्दी आनगे रिए कुछ भी नहीं बच्चे वह वह पस यन नहीं की किता है कला एक्स या 2x लिखन दी बजाए नाड माइनस 5 यहां 5 प्लस 5 कर देता है वो प्लस 3 माइनस 3 भी कर सकतेने प्लस टू माइनस फूर भी कर सकते ने ओधेनल कोई फरक नहीं पहेगा ठीक है अग्गे चलिए हुन आगया बच्छो कोस्टन नमबर थ्री एवी बड़े इंटरस्टिंग स्वाल ने फाइंड दी वैली ओफ एक्स एंड वाई हुन ने दो वेरियबल करते एक्स भी थे वाई ठीक है पर सिदान तो ही होएगा बच्छेओ असी तिया आना रिखने बच्छेओ मैं तुनों तिन गल्लां दसना कि ए तुसी चेक्टे रिखनी है मेशां ट्रेंगल दे स्वाल जो भ इनियर प्यर बनां देने रिखी जोड़ा पि ए दुनों कोना दा जोड़ भी एक्सोसी डिग्री होंदा है एक एगल जाद रखनी है ते तीजी गल्ल कर दी याद रखनी है कि एक्स्टीर एंगल इस एक्सा जगा एक वाई आजेगा ते मेलको हाल नी होएगा क्योंकि एक अचल नी है गाना दो वेरियेबल आ गए ठीक है ते जे मैं एनु लवाँ एक्स्टीर नू एदेनार लवाँ ता हाल हो सकता है कल्दा एक्स आएगा एनु मैं पहले एदेनार लवाँ ता ही भाई हाल हो जाएगा तो इस ता एदा मतलग है वे कि पहले मैं ए बड़ा क्योंकि कल्ला वाई ए था मिनू एदम लगी है य?..देरफोर वाई जमाद 110 डिग्री इस एक्सोट Cu top Webs here 110 इदर चला गया, 180 मैनस 110, so y is equal to 70, y is equal to 70, so एक जवाब आया है, y आगया, y दी वेल्यू आगी 70, हुन अगये चलिये, हुन मैं कमाँगा कि we know that the sum of the three interior angles of a triangle is 180 degree, हुन मैं इननों लगाँगा, क्योंकि मिननों y मिल गया है, so x जमा y जमा 60 degree is equal to 180 degree, but y is equal to 70 degree, हुन इसी calculate कीता है, so मैं y दी वेल्यू इच पातमा हुआ, ठीके y दी था, 70 पातमा हुआ, so x जमा 70, जमा 60 is equal to 180 degree, therefore x is equal to 180 degree लिखके, minus 60, minus 70, ठीके, 180 जो 60 गया, 100v, 100v जो 70 गया, जा, so x is equal to 50 degree आ गया, तो y is equal to 70 degree आ गया, उन्हें चेक भी कर लिए, x जमा 50, 50 जमा 60 किना हुआ, 110, तो y किना है, 70, so 110 जमा 70 किना हुआ, 110, so मेरा जवाब ठीक है, अगे चलिए, बच्छो, question number होँए, x and y दी वेल्यू फथा करनी है, part 2, उन्हें part 2 देखोई थे, कि यह गया, इत्थे सौक है, इत्थे x है गया, तो इत्थे 2 कौन दिते ने, so मैं सिद्धा एवला चीज वर्द सगना, ठीक है, और मैं इन्हों भी वर्द सगना, क्योंकि y दिनाल सिद्धा, एदो जोड है, 60 जमा 40, 100 आ जाएगा, सिद्धा, ठीक है, ते फिर मैं, यह गया, ति मैं x भी पता लगा साथ हम, अन स्वाल लूँ दो तरीके ना किता जा साथ है, जिस टंगना वर्जिय, तुसी पहले ए पता कर लो, 60 जमा 40, 100, थे x आजेगा 80, थे 80 चऊँ फिर, 80 चड़ा है, 180 चाटा दो, थे एज़ा है 100, 100 थे आजेगा 100, इंटिरियर ऑपोजिट एंगल के डेने सथ हो चाली, सो y is equal to 40 जमा 60, y is equal to 100, ऐसे सिद्धा आई ही गया, फिर आलसो दी सम आव दी 3 इंटिरियर एंगल से 180 डिगरी, उन साथ को x आ गया, सो 60 जमा 40 जमा x, x जमा 60 जमा 40 जमा 40 जमा 80, 180, x नूर्थ खबे पासे रखे, 60 राइट एंट से गया, मैनस 60 हो गया, 40 राइट गया, मैनस 40 हो गया, 180 जो चॉलई हो चॉलई है, 140 जमा जमा 80 डिगरी हो जोड़के देखलो, 60 जमा 40, 100 जमा 80, 180 जमा 80 जमा 80, ठीक है, अगगे चलिए, सो हुन देखो बच्चेओ थोड़ा हो रहनने एक चीज होर इन्वाल कर देती है जो इस चेक्टर विच नहीं पर पहले यह जो यह एकर पहले जिघ्या है कि इसलिघ्या अश्चेओ को मदा रहने हृण जया को मंशार हुए जया एक यह are equal so b c a b c a is equal to d c e d c e so d c e kere 80 बराबर है ते b c a x दे बराबर है therefore x is equal to 80 degree चलो जी x ते समुसे दा इती मिल गया ठीक है also the sum of the three interior angles of triangle is 180 degree समय भी पता है so मैं की किता x जमा x जमा y एक्स जमा y is equal to 180 degree but x is equal to 80 degree असी पता लगा चुके है so मैं x दी था 80 degree value पाती 80 जमा y is equal to 180 और y is equal to 180 80 इदर ले गए 80 इदर ले गए 80 इदर ले गए so 180 चो 80 गया 100 फिर 100 चो 80 गया जी so y is equal to 20 degree ऐस स्वाल इदना करना है उन्दे को बच्चे वेच टोड़े ट्रेंगल दे चेप्टर चेप्टर च वर्टिकली ऑपोजिट एंगल दी कोई गल नहीं कीती पर असी पहले जो चेप्टर पड़े ने इस तरह बच्चेओ सारे जड़े सब्सक्राने उन्हों त्यानना पड़ना बड़ा जुरूरी है कितने किते विच दुजियां गलना रला आगे स्वाल त्यार कीते जांते लिए था ठीक है सो एदा वर्टिकली ऑपोजिट एंगल यूज करके फिर सी एन्हों यूज कराने ठीक है अगे चलिए पुन आगया बच्चेओ एते सौखा ये चलो केंदे वी नोग दे इना ट्रेंगल दी सम अफ दी थ्री एंटिर एंगल इस वाई दी वेल्यू एगा एक्स नियागा त ठीक है सो 2y is equal to 180 मैनस 90 ते ए हो गया 2y is equal to 90 डिगरी एक्स वसी चो नब्बे गया नब्बे फुन दो दोना गुणा हो रहे है सो जले इत्थ आएगा दोना पाग हो जाएगा 90 वाई 2 सो दस y is equal to 45 डिगरी सो 45 45 जोड के दे लिए 45 जमा 45 किना होंदा है बच्चेओ 90 डिगरी इस स्वाल दे विची बच्चो पुझ सख दे सिखे state what kind of triangle is this तुसी है दसो नाल एक नमबर दा स्वाल विचा भी पास सख दे माल लो पंज नमबर दा स्वाल है वोच चार नमबर ते दे ओन स्वाल हल करन दे ते नाल एक नमबर वे statement का पच्छान कर गे दसो है किस किसम दा तरी पुझ है what kind of triangle is this किसी बच्चो की कमांगे एक ते देखो है 90 डिग्री यह दाना की राइट ट्रेंगल है और कले राइट ट्रेंगल है एक होर गल भी हैच एकोन इस कोन दे बराबर है अर्थात सम दो पुझी अर्थात एवली पुझा ते एवली पुझा बराबर है य तरी पुझी सम कोनी त्री पुझ है सो ए बच्चो इदना भी स्वाल पाए जासागे जिद्धा में तो पहले तसे है ना जे किन्नों कौन साथ डिग्री यान ते एक्विलेटर ट्रेंगल ते जे दो कौन बराबर हो जान कोई भी दो कौन बराबर हो जान ते फिर होगा कि डिगरी भी हो गया फिर हो गया आइसो स्लीस राइट तरेंग ठीके बच्चो सो एभी गल्ला में तो उन्हों नालांग दास इतनी है पिए स्वाल विच ए गल्वी जोड़ी जा सकती सी सो अब मैं कला आखरी स्वाल हुन फाइंड दी वैल्य ओफ एक्षेंड भाई उद नहीं सो ए देखो बच्चों एरे विच भी है वर्टिकली अपोजिट अंगल धी कुंधी पाती है नहीं बिद्दां करके है वर्टिकली अपोजिट अंगल हो ठीके सो एभी इते वर्टि देर्फोर अंगल BAC is equal to GAF ते दुजी वाल गडिये अंगल BAC BAC is equal to GAF तो GF is equal to X ठीके फिर आगया अंगल ACB ACB is equal to angle DCE अगल अगल करांगे अगल मैदान त्यार हो गया आज़ो धी सम आव थी इंटेर अंगल अगल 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 is 180 degree तो X जमा X जमा X is 180 degree तो 3X हो गए 3X is 180 degree और X is 180 degree बटा 3 10 X is equal to 60 degree तो 60 degree है एक 60 degree है तो X Y दे बराबर है तो Y is equal to X so Y is equal to X so Y भी 60 degree दे बराबर है तो X भी 60 degree दे बराबर है तो जमा पहले दसे आए what type of triangle is this एदा मतलब होया it is an equilateral triangle क्योंकि तिन्नों कोण बराबर ने 60 degree ने equilateral triangle हो गया एह मेरेकल नों आखरी स्वाल है एह देखो बच्चो एह बड़ा interesting स्वाल है ठीक है हुआ देखो इत्थे Y ये ते इत्थे X है so मैं इत्रों दी start नहीं करांगा क्योंग इत्थे XY आ जाएगा इत्थे X है इत्थे Y है so मैं एत्तिन पूर्ण 180 degree लेके चलांगा तब भी स्वाल नहीं होएगा सो मैं तीजा से दांट जाएगा क्यडा exterior angle is equal to the sum of opposite interior angles क्योंकि इत्थे भी X है गया ते इत्थे भी X है गया इकको variable है so we know that in a triangle an exterior angle is equal to the sum of the opposite interior angles so exterior angle क्या है 2X-5 is equal to opposite interior angle क्योंकि पजा जमा एक्स जमा फाइव पजा जमा एक्स जमा फाइव और ब्रेकेट खोलता 2X-5 2X-5 पजा डिगरी जमा एक्स जमा फाइव ठीके क्योंकि खोलता ब्रेकेट फुंडे को 2X-1 पास से करना है ते figures दूजे पास से करना है so 2X इत्थे X आ गया plus so इत्थे आगे हो जगा minus X 2X-X इत्थे पजा जाए गया जमा पांज आ गया ते इत्थे लगी X दी वैल्यू ठीक है 60 डिगरी अग्ये देखिए उन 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 वाइडी वैल्यू करनी है आलसो दी सम आफ दी थ्री इंकेटी डिगरी उन मैं एवला से दांत जूस करांगा क्यों क्योंकि मैंनों X दी वैल्यू पता लग गई है है स्फ्टी जमा फाइव जमा फिस्टी जमा वाइगी ऑन प्रनेटी बट एक सिस्टी डिगरी सम पासे रख लिया पासे अंप्रस आङ तो नौन सजेवह से लागे 180 जो 50 गया 130, ते 130 जो 65 गया 65, so y is equal to 65, so y आगया 65, x आगया 60, so 60 जमाँ 5 किनना आगया बच्छेओ, 65, so 65 जमाँ 65, 130 जमाँ 50, 130 जमाँ 50, 180, so मेरा जवाब ठीक है, ठीक है बच्छेओ, सो इस तरह इस स्वाल करने ने, ऐस स्वाल भी बड़ा थुड़ा ठीड़ा सी, हो साधा है, ऐस स्वाल तो नूँ दो तिन वार, चार पांज वार करना को वे, कि करो जुरूर, वो दिनार्ट आगया पकड़े से दहांत दी, गणित दी, बहुत वधिया हो जाएगी, मैं तो न स्वाल, बड़े मजेदार, और बड़े रोचक स्वाल से के, ते न नों तुसी जरूर यहना दा भ्यास कर लाना, और बड़े ही महत्तव पुर्ण स्वाल में, पेपरां विच्चों, पेपरां विच्च यहना विच्चों कोई न कोई स्वाल जरूर आणगे, सो प्यारे व मन लगा के अनुशासन दाल अपने पढ़ाही करी चलो ते अगले वीडियो तक ली गुड़ बाद पढ़ा सारे आंदा बहुत बहुत अनुवाद रभराखा थेंक यू भरी मच